वेलकम बैक पार्ट एट में आपका स्वागत है और इस पार्ट के अंदर हम पैर्स आप लिंगेर डिक्विशन इंटू वेलेबल्स की एक नई मेथड के बारे में डिस्स करना जा रहे हैं алисьalg Solutions method है हमारी सकंद मेथड इरट इसमें यह है एलिमिनेशन मेथड हम ने अभी तक जो डिसकेस किया था वह सब्सीटूशन मेथड थी अभी हम बात करेंगे वह है काफी एज़ी और आपको तुरंत आंसर लाकर देती है यह मेथ美味 मगर आपके पास algebra और linear equation की अच्छी practice होनी चाहिए ठीक है यहाँ पर मेरे पास दो question है एक pair है linear equation का 9x-4y is equal to 200, 2000 and 7x-3y is equal to 2000 तो अभी हम क्या करेंगे मुझे elimination करना है eliminate मतलब किसी को हटाना cut करना या उसको erase कर देना या उसको gap कर देना eliminate मतलब कम कर देना हटा देना ठीक है तो काफी easy method है यह बलते मैं equation को लिख लेता हूं यह 9x-4y is equal to 2000 and 7x-3y is equal to 2000 अभी क्या करेंगे हम या तो यहां पर 9x and 7x है तो हम कोशिस करेंगे यहां पर इस पूरी equation को और इसको कुछ न कुछ multiply कराके इन दोनों को सेम कर दें या फिर हम इस दोनों को कुछ multiply कराके same कर दें अब देखो इनको multiply कराएंगे तो इनके comparison में 9 और 7 देखो 4 है और 9 है 3 और 7 है तो इनके comparison में 9x and 7x है थोड़े बड़े हैं तो अगर मैं इनको multiply कराऊंगा तो numbers थोड़े बड़े हो जाएंगे calculation difficult हो जाएगा तो हो सके इतना छोटे numbers को देखकर आप equation को दोनों साइट से multiply कर रही है अब देखो यहाँ पर 4 है यहाँ पर 3 है अगर मैं इस पूरी equation को 3 से multiply कराऊं और इस पूरी equation को 4 से multiply कराऊं तो मुझे क्या result मिलेगा देखना आप ठीक है 9 3 जा 27x minus 12y is equal to 2000 sorry 3 2 जा 6 हो जाएगा 6000 एंड यहाँ पर हो जाएगा यह 28x minus 3 4 जा 12y is equal to 2 4 जा 8 हो जाएगा 8000 हो गया अब देखो आप देखो मैंने multiply करने से यहाँ पर y के जो coefficients है ठीक है उनको मैंने क्या कर दिया equal कर दिया अभी हम क्या करेंगे वैसे आप चाहो तो x को भी equal कर सकते है no problem अब मैं बाहर से minus करा रहा हूं क्यूंकि element का मतलब ही होता है minus कराना कम करना या हटा देना तो मैं दोनों values सेम हो गए है तो मैं इनको हटा दूँगा अब मैंने बाहर से minus करवाया यह plus में था minus में हो जाएगा यह minus में था plus में हो जाएगा ठीक है तो 28, 27, minus 28 यह आ जाएगा minus 1x यह हो गया minus plus minus मतलब ही cut हो जाएगा और यह plus में था, तो यह minus हो जाएगा, तो आप इस कहां से कितना बनेगा, 8 में से 6 गया, तो minus 2000, अभी हमारी प्रेस क्या बचा, minus x is equal to minus 2000, is equal to के दोनों साइड, यह value है तो cut हो जाएगा, यह आगया x का value, equation 1 दे दीजिए आप, आप चाहिए तो अभी equation 1 को आप इस में या इस में रख सकते हो, आपको तुरंत आंसर मिल जाएगा, मुझे इसके comparison में यह equation छोटी लग रही है, तो मैं 7x minus 3y is equal to 2000, इसमें मैं x की value रख रहा है, minus 3y is equal to 2000, यह वह जाएगा 14,000 minus 3y is equal to 2000, यह यहाँ पर जाएगा, तो minus 3y is equal to 2000, minus 14,000, 3y is equal to minus 12,000, 12,000, y is equal to, is equal to के दोनों साइड minus हैं, कटो जाएगा, 12,000, divided by 3y is equal to 4000, तो आप इस तरीके से elimination method कर सकते हो, आप चाहो तो x वाले coefficient equal कर सकते हो, या y वाले coefficient equal कर सकते हो, आपको equation के दोनों साइड आपको multiply कराके, आप कोई ना कोई value यहाँ पर multiply कर सकते हो, जिसकी वैसे आपके पास ऐसी दो नई equation बन जाएगी, आप उसको बहार से minus करा दीजिए, minus करने पे दोनों की value यहाँ प्लस तो minus, minus तो plus, minus तो plus हो गया, plus साथ माइनस हो गया, फिर आप इस तरीके से उसको हटा कर, eliminate करके x और y की value लास हित्ते हो, मिलता है नए पाट के अंदर नए टप्र के साथ तत्तर के लिए, thank you so much.